निउस डिवाइन के अपने सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हुए निरंकारी जगत के एप्रिल 2015 के समाचारों की इस दिव्य यात्रा में मैं हूँ आपका साथी टाकेश नमस्कार धन्ने रंका तो आएए मित्रो अब शुरू करते हैं सफर निउस डिवाइन का सबसे पहले प्रमुक समाचार Headlines of the month Salvation to Earth of His Holiness Samagams Mission Overseas SNCF Diary एक खास मुलाकार And Other News दोस्तों पावन अवतारवाणी का संदेश है कि सत्गुरू अंदय दुनिया उत्ते दुनिया दे उधार लई सत्गुरू अंदय दुनिया उत्ते एक के वेपर चार लई जिहां सत्गुरू बाबा हरदेव सिंग जी भी इनी पंक्तियों को निरंतर जीवन्त कर रहे हैं देश और विदेश के अनेक स्थानों पर जा जाकर मानवत्ता का कल्यान करके अप्रेल महिने में भी उत्तर प्रदेश के अनेक शहरों में गुरू कृपा का दृश्य सजा आईए देखें ये दिखो उत्तर प्रदेश की मानव कल्यान यात्रा का आरम एक अप्रेल जॉन प्रफिक हुआ यहाँ पूर्वांचल विश्विद्याले स्टेडियम ग्राउंड में हजारों की संख्या में भक्त जनों का जन समुव एकत रोती था यह भक्त जनों का उत्सा ही होता है कि सद्गुरु की एक जलत पाने के लिए उमड़ पड़ते हैं जॉनपुर में सद्गुरु बाबा जी का बारह वर्ष के पश्चात आगजिश्वात सद्गुरु बाबा हर्देव सिंजी ने शद्धालु को आशिर्वात बिजान करते ही है कि भजन कैले राम का समया उनमोलवा कि एक अनमोल समय है इस निराकार को भजले इस दातार को प्राप्त कर ले ये बड़े भाग से ये जनम मिला है दो अप्रेल को कल्यान यात्रा का अगला पढ़ाव सुल्तानपुर था जाते हुई राह में दो नए सद्धन भावनों का उद्धाटम भी सद्गुरु बाबा जी ने अपने कर कम्नों द्वारा किया यहाँ 24 वर्ष के बाद दिवे जोडी का आध्मत हुआ सत्थन समारों में अनेक गणमाने सर्जन मी उपस्तित हुए दो अप्रेल को ही सुल्तानपुर में सद्गुरु बाबा जी ने आयोजित भावे सत्थन समारों में कहा कि मानवता का रुत्वा बुलंद होने से ही सच्चे धर्म की स्थापना होगी तीन अप्रेल को मंदीरों के लिए प्रसिद्य एटिहासिक शहर गोरखपुर के सुभाश जन्व बोस कॉलोनी के प्रांगण में हजारों की संख्या में मानव परिवार उमड़ा ऐसा नजारा देखकर महसूस हो रहा था मानव उत्तर प्रदेश का समागम हो रहा हुए तो हमसे ज्यादा नादान और कौन होगा हमसे ज्यादा मूरक और कौन होगा के सुनेरी अवसर मिला हीरे जैसा जनम मिला लेकिन कौडी कीमत हमने खुद डाले जब हमने सत्त की तरफ कदम नहीं बढ़ाए चार अप्रेल को नेपाल की सीमा परिस्थित गौतम बुद्ध की भुमी सिधार्थ नगर में सत्गुर बाबा हर्देव सिंग जी का पहली बार आग्म हुआ यहां उत्तर पुदेश के आसपात के शरद्धानों के अलावा नेपाल से भी बड़ी संख्यामे भक्तजन उत्साह पूर्वत समले खुए सिधार्थ नगर से पांच अप्रेल को कल्यान यात्रा का अगला पड़ाओ था बारा बंकी राह में दिव्य जोडी ने बासी बस्ति, छामी बाजार और स्माइल पुर के भक्तजनों को भी दर्शन प्रदान किये पांच अप्रेल को बारा बंकी के जी आई सी ग्राउंड में पहली बार सत्तन आयो जिक्तिवा यहां सत्तन समारों में सत्तगुर बाबा जी ने कहा कि इंसान गफलत की नीट से जाग जाए और सत्ति से नाता जोड़ ले ताकि जीवन समझ जाए 6 अप्रेल को उन्नाव में भावी सत्तन समारों आयो जित किया गया यहां भी अनेक गण्वानि सर्जन उपस किते 7 अप्रेल को कंड़ों में सत्तगुर बाबा हर्देव सिंगी का आदमन 28 वर्ष के लंबे अंत्राल के बात कुआ यहां आयो जित सत्तन में सत्तगुर बाबा जी ने फर्माया कि हर चलना पहुंचना नहीं होता चलना एक पहलू में और पहुंचना दूसरा शाहजाँपुर से एक चंदवली जाते समय राह में बदायू जिले के दातागंज और बदायू सत्तंग भवन पर भी शद्धालुओं को दर्शन करने का सभागे प्राप्त हुआ 9 अपरेल को सद्धगुरु बाबा हर्देव सिंग जी ने मुरादा बाद जिले के चंदव सी में आई टी आई ग्राउंड में हुए भावे सत्तंग तमारों में शद्धालुबहत्त जन्गों को दर्शन देकर कृतार किया सत्तंग तमारों में अलीक भाव रिक्ति गए उत्तर प्रदेश के 11 दिवसिये मानो कल्यार यात्र का अंति पड़ा था अलीगड़ु यहां आई जीप सत्तंग तमारों में सद्धिल भाव जी भाव जी कहा यही तो एक सत्त्य है, शाष्वत है, स्वयम भूब है, काइम द संत जन लाजिम कदम उठाने के लिए प्रेणा देते हैं, कि ये कदम जब तक नहीं उठेगा, तब तक इनसान अग्यानता में रहेगा, अंजान रहेगा, इस हकीकत का वाकिफकार नहीं हो पाएगा, तो ये अवसर ये मौका है, इस मौके का लाब उठाना है, इस मालिक प 24 अपरेल में हुए मानव एक्ता समागम पर नजर डालने जा, सर्वस्यों बलिदान कर दिया, इस अवसर पर एक रक्तदान शीविर का भी आयोजन किया गया, इस रक्तदान शीविर का ब्यवरा, SMCF डायरी में आप देख सकेंगे, समागम में अनेकों वक्ताओं, गीतकारों और कवियों ने बाबा गुर्वचन सिंग्जी के जीवन पर प्रकाश डाला और अपने शर्धा सुमन अर्पित किये, अन्त में, सद्गुरु बाबाजी ने आये हुए सभी शर्धालु भाक्तों को संबोलित करते हुए कहा, जिसके लिए इतने संदेश, इतने जतन और इतनी तब त्याग और बलिदान और कुर्बानियां दी गए हैं, उन्हीं मिलवरतन को हमने भी मजबूत करना है, एक आपस में भी हमारे ऐसे मदूर संबंद, हमारे मन में भी विनम्रता का भाव, हमारे भी हिर्दे की विशालता, हमारी भी सहनशीलता, ये सब प्रमानित हो हमारे इस विभार के रूब में तो यही एक आज के दिवस के ऊपर ऐसी ही एक प्राथना अर्दास की जा रही है Before we move any further in this episode of News Divine, friends, let us take a short little break and listen to this message. Fountain of Oneness, the light and sound show, देखने के ले पत हरे, निरंकारी सेरोवर कंप्लेक्स, every Friday, Saturday and Sunday, 7 and 7.30 PM. Welcome back friends, after a roundup of salvation to us and samagams, it is time to know about the news of the contributions and efforts being made by the various international branches of the Nirankari mission. Here is a detailed report. Each year, the Sant Nirankari Mission observes Manav Ekta Devas or the Human Unity Day globally in memory of Baba Gurbachand Singh Ji Maharaj, who dedicated his life for the noble cause of truth, non-violence, tolerance and human unity. As a tribute to Baba Gurbachand Singh Ji and many of his devotees, who also sacrificed their lives to uphold these ideals, Human Unity Day was celebrated with blood drives and other charitable services at the missions center across the world in Washington DC, Toronto, New Jersey, UK and Singapore among many others. Manav Ekta is that time for us to remember the role of the mission, that we serve humanity. And instead of in a world where we often get focused on the hate or the negative messages around us, it's our time to stop and focus and say that I'm instead of shedding that blood, I'm going to give blood. My blood is going to physically help other people around me who I may never meet. Every single unit of blood that we collect can help up to three people. To give someone else a better life. You're helping your fellow man when they are in trouble. The same blood flows in everyone. By giving it that you have saved someone's life. That is human unity to me. That if we have any ability to help our brothers and sisters, and it's this simple, then we have to do it. Doing this for humanity cause. We all have family members who at least at one point in their life need it. And if they don't need it, you know someone who does need it. Primarily because of the message that Babaji is trying to spread to the world. The virtue of tolerance. If you are giving something there that will be helpful to other persons, that you're healing it. Bringing all the humans in this world together, so a simple act of donating blood, one pint, can save three lives. And that's what it means to Manavekta. When you unify everybody through the same, which flows in your veins, it connects with each other. The blood you donate, it saves multiple, multiple lives. People coming together to help one another, regardless of their religion, regardless of their race, to donate their blood to help somebody who they will never see their face. They're going to help somebody without knowing directly where that is going. You blood save a life! After the martyrdom of His Holiness Baba Gurbacham Singh Ji Maharaj, Baba Dev Singh Ji Maharaj gave us a slogan that blood should flow in the veins, not in the drains. So our response to those people, misguided souls, was to give blood and give life to people. Manavekta is the day given to us by His Holiness Baba Ji to celebrate the unity of human mankind. You know, it's teaching us that we all are one. We all have the same thing. Manavekta means the unity of humanity. It cannot be synthesized unless somebody gives. The difference that is made is by the donors. Blood is the source of life. In recognition of this, the St. Nirnkari Mission, Toronto branch, held their 24th blood donation clinic in Brampton, Ontario, on Saturday, April 18th, 2015. Apart from the mission's members, local residents from the City of Brampton and Georgetown also participated by donating and supporting this great cause. A record-breaking 108 units were raised in this clinic. For the past 18 years, the St. Nirnkari Mission has been holding these clinics and manifesting the teachings of Satguru Baba Dev Singh Ji. Blood should flow in the veins, not in the drains. In the end, Charlene Goodwin, Territory Manager at Canadian Blood Services, expressed her gratitude. St. Nirnkari has been a partner with us for several years. The mission works very, very closely with us throughout the year in raising awareness about the importance of blood donation. And they do an active role in recruiting new donors for Canadian Blood Services. St. Nirnkari Mission, Leicester branch, hosted the 4th Human Unity Indoor Cricket Tournament on 11th of April 2015. Teams from across the UK played for the Human Unity Cup. On Saturday, April 25th, 2015, the Toronto branch of the St. Nirnkari Mission collaborated with the South Asian Heart and Stroke Foundation to host the first ever CPR training clinic. More than 30 Saevadal volunteers attended this training. During this training, the staff from the South Asian Heart and Stroke Foundation used video aid and practical mannequins to provide hands-on practice. Research shows that heart attack victims have double the chance of survival if they are immediately given CPR. This initiative aligns with Babaji's vision to serve mankind. The motivation behind the session was to be willing and able to act in emergency circumstances. In the end, Fridoz Ali, the head of the South Asian Heart and Stroke Foundation, commented that she felt extremely welcomed by the St. Nirnkari Mission and expressed her gratitude. दोस्तों जहां निरंकारी मिश्न आध्यात्मिक जागरुक्ता के अपने प्रयासों के माद्यम से, समाज में फ्रेम और श्ळांती जैसे गुन स्थाप्त करने के लिए प्रतीबद है, वहीं सामाजिक सहियोग भी हमारे दायत्मों में सदा ही प्रात्मिक रहे हैं. पिछले दिनों नेपाल में आये विनाशकारी भुकम से सारा विश्व सिहर उठा ऐसे में निरंकारी परिवार भी आहत हुआ हम अपनी हार्दिक संबेदना उन सभी परिवारों तक पहुँचाना चाहते हैं जिनका इस भीशन तरासदी में जान माल का नुकसाल हुआ मिशन के स्वायम सेवक हर प्रकार से प्रभावित भाई वहनों तक सहायता वो योगदान पहुचाने का प्रयास कर रहे हैं संथ निरंकारी चरिटेबल फांडेशन के अन्य सामाजे की योगदानों का ब्योरा भी देखते हैं SNCF गाईए The संथ निरंकारी चरिटेबल फांडेशन ओगनाईशन ओगनाईशन के अन्य सामाजे की योगदानों का ब्योरा भी देखते हैं Remembering the sacrifice of Baba Gurbachan Singhji, thousands of devotees on the mission donated blood at 74 camps all across India and abroad The drive started with an awareness rally where hundreds of Nirankari sevadas riding on their motorbikes and carrying placards spread the message The gift of blood is the gift of life and blood should flow in veins, not in drains, encouraging people to donate blood The blood donation camp was inaugurated by His Holiness Sadguru Baba Haradev Singh Ji Maharaj The true master also blessed the donors by visiting them bed to bed and encouraging them Thousands of devotees participated enthusiastically in the drive which started at 9 a.m. in the morning and lasted till 4 p.m. More than 1400 units of blood were collected on a single day in this camp in Delhi नमस्कार, धनिरंकार, दर्शको, आज News Divine की टीम आप पहुची है, blood donation camp में जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज वो दिन है, जब सभी भक्तजन यहाँ पर उपस्तित होकर रक्त दान करते हैं तो चलिए, यहाँ पर मापुरुष हैं, इन्होंने अभी अभी blood donate किया है, इन से जानते हैं, कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, blood देना, बहुत अच्छा दर्शकों को कुछ message देना चाहेंगी? बहुत अच्छी बात है बाबाजी ने जो हमें संदेश दिया है, कि किसी की life अगर हमारी वज़े से से हो सकती है, हमारे blood donate करने से तो इससे अच्छी कोई बात ही नहीं है तो doctors की भी मौझूद की यहां पर एक बहुत महत्वपून चीज रही, क्योंकि जिस तरह से अलग-अलग sectors के, अलग-अलग hospitals के doctor यहां मौझूद है blood collect करने के लिए यहां पर जिस तरह से विवस्ता बनाई गई है So we have Dr. Jasbir Singh, the medical officer with us and we are gonna ask him that how you are handling all the things over here See it's a very great blood donation camp, it's Manav Ektadivas and you see we are expecting about 1000 donors a year We have already taken 304 donors, all the hospitals from Delhi, from Delhi blood banks are participating in this I am Dr. Jasbir Singh from Blood Bank Indian Red Cross Society I am here from last year and every year we get here very good and donation is very good, Baba Ji is always giving us Actually I am here for 20 years, I mean we have a lot of thoughts, we have a lot of people Before we have about 2-5,000 people who are coming to blood, we have a lot of people who are coming to blood To see their health, we have a good feeling, we have to have to have to have ourselves to have to have a lot of blood Now we have to have a lot of blood, we have not even got to have a lot of blood मेडिकल और सेक्यूरिटी इंचार्ज मौजूब है इनसे जानते हैं सर 24 अप्रेल मानव एकता दिवस और ये ब्लड कैम 2014 में लास्ट येर हमने 446 कैम्प सारे ओल ओवर इंडिया लगाए जिसमें 79 जार से ज्यादा 69,076 ब्लड यूनिट्स डोनेट हुए 24 अप्रेल की महानता इसकी वज़े से आज की रोज में इंडिया में 67 जगा पे प्लड डूर्शन कैम्प लगाए गए हैं आज आप देख रहे हैं कि अपने आपको सभी प्रस्तुत कर रहे हैं रखता दान देकर जिसके द्वारा कितनों कितनों किसे हैं को जान कुला प्राप्रता है जिंड़ी प्राप्रती है तो इसी तरह की देन ये लगातार संसार भर में दी जा रही है दिन दिन कांट्री इस कॉंटिनेंट्स में साल भर में ऐसे लगातारा वे जोजन होई जाए हैं तो जरूरत है समाज को देश वासियों को संसार को ऐसा अनुकरन करने के लिए ता कि अपनी खुदगर्जियों तक सीमिदना रहें औरों के काम आएं औरों के काम आना वाला जीवन ही जीवन कहलता है Other cities where these camps were organized include Chandigarh, Araspura, Hyderabad, Mumbai, Pune, etc. On Saturday 4th of April 2015, the Nirankari Vocational Center, Nirankari Colony, celebrated the graduation ceremony for its first batch of students enrolled in personality development program. The two-month duration course was primarily focused on public speaking, memory skill enhancement, nutrition, health, and various other aspects encircling human personality. My name is Mamata Kumari and I am Nirana Suhu. Here I have been in the Nirankari Vocational Center, which I have given the PDA Classes, CCIP, and Web Designer Course, etc. I have joined the PDA Classes, which I have joined the PDA Classes, which I have given the PDA Classes, CCIP, and Web Designer Course. My name is Simran Sharma and I have just completed my course, that is Personality Development Course, conducted by Nirankari Vocational Center. I am a class Chawla and I belong to Karnal. I have come to studies here for the first time when I joined the PDA Classes, I was nothing. I would like to say something. I was zero. But after this class, I can say that I can change my course in my class, that I will change my course very much. Hi, this is Avneesh Batra and I attended the Nirankari Vocational Center's Personality Development Course. In this course, I really learned a lot and I got to know about how happiness can be earned just by how you feel. Good evening, friends. This is Supreet Batra. I am a student of Nirankari Vocational Center. I joined this Classes, Personality Development Classes. Two months before, I had no idea that this frame, this public speaking, is also a profession. I never knew this. I am really impressed by the faculties and want to learn more and more. My name is Sakshi Mehta. I have done a course from the Niranankari Vocational Center's Personality Transformation. Before this course, I had major depression. I have a lot of depression now, but in this two months, I have a change in my course. I have an experience that in two months, I can have confidence in a lot of things, but in health, I have no idea what I thought about. Congratulations to all. Nankar bless you all with success in your life. Thank you very much. The foundation day of SNCF was celebrated in Pradhan Laap Singh Memorial Hall of the Sant Nirankari Public School Nirankari Colony, Delhi, on the 14th of April, 2015. The day of celebration also marked one year of successful completion of NVC, i.e. Nirankari Vocational Centers. Graced by the Divine Presence of His Holiness Baba Haradev Singh Ji Maharaj, the function was attended by all the members of the Foundation, members of the Executive Committee of the Sant Nirankari Mantle, faculties and students of the Vocational Centers, and a large number of guests, including Sri Mangat Ram Singhal, a former MLA. Many volunteers of SNCF and students of NVC share their experience and views. How do you feel about SNCF working and service? How do you feel about SNCF? I feel very happy. We are connected to a mutual service. We are connected to a mutual service. SNCF is doing a lot of work, doing a lot of work, doing a selfless service, but when we got the opportunity to be part of it, we also got the opportunity to do something, then there is a very proud feeling, not to Baba Ji, that he is doing so much for the community and gives us a opportunity to become a part of it. I am very thankful that Baba Ji has chosen me to work for this social and noble cause. SNCF is a very wonderful achievement for me. Actually, I wanted to get a platform for me that I can support a society. And I got a platform for the Foundation. We also wanted to do that in Delhi, in India, in the whole country, we will do this way to support this community and support, so that everyone can benefit. So, let's see the poster that you can see at this time. Sadhguru Baba Hardev Singh Ji Maharaj has also inaugurated it, and it is the one who has made it with us and is the one who has made it with us. They will know their name and they will know what things are going on in your mind and how you have designed it. Hello, my name is Shobita. And in my mind, there is a quotation that blood should flow in veins, not in rains. So, I have designed it. And as you can see, this is a volunteer who wants to donate blood. So, this was all in my mind. How did you feel that Baba Ji has inaugurated it yourself with your poster? How does it feel? It is very overwhelming. And I was literally in tears. Because it is only Baba Ji's blessings that I went to the stage, but there is nothing in me and nothing. So, I am very proud of you. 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 What we are here to teach here is that we are actually teaching facts. We are not teaching them. We are not teaching them. And the children are also utilizing them. And the children are very sincere. They are very cute. They are very good. They are learning and they are learning. And they are learning what we teach them. and how our dream is, and how we teach them. The Meritoris students of the NVC were also awarded with prizes in acknowledgement of their outstanding performance. The event concluded with the blissful words of His Holiness. जो आज यहां पर जो वोकेशनल रूप में जो टैलेंट्स जो आगे केरियर्स में भी सायोगी होता है वो पहलो जो एक ऐसी नॉलेज ग्रेंड करनी जो भिन भिन ऑर्गनाइज़ेशन के साथ असोसियेश्ट करके जो यहां अरम की गई जिसको एक बरस हुआ है जहां कंप्य क्योटर की है यह फिर और स्किल्स जो भी बताये गई GRE惹 जो स्टुडенти को च्रूजरें जिन्हों ने हैं को आपनी देस्टमेनी तो इसी प्रकार से यह टैलेंड्स जो प्रवाइड किय जा रही हैं यह जो ट्रेनिंग दी जा रही हैं दिली में और दिली से बहर अनिकों सह सहजे सहजे ये विस्तार को प्राप्त होता चला जा रहा है और वाक्य भी ये कहावते मशहूर है कि रादर देन फीडिंग समबड़ी विद ए फिश टीच हिम हाओ टू कैच ए फिश तो इस तरह से ये एक याज इस मौके इस सबसर के ओपर जो मिशन के दोरा योगदान दिये जा रहे हैं और ये एक ऐसा एक विंग जो बनाया गया है जिसको फांडेशन हम कह रहे हैं और जिसके प्रती एंथुजियाजम ग्लोबली है हर जगे के ओपर है जो एक कत्व का हमारा स्लोगन है जो हामनी इन वननेस का स्लोगन है यूनिटी इन डाइवरस्टी का है पीस नौट पीसिस का जो स्लोगन है ये वक्य ही संसार को इस चीज की ज़रूरत है और इसमें हमारे जो नौजवान इनका बहुत बड़ा रोल इसमें है और वाक्के ही मिशन के नौजवान जब इस रूप में अपने आपको प्रस्तुत कर रहे हैं तो बहुत खुशी हासिल होती है News Divine में आगे बनने से पहले एक चोटा सब्डेक और ये संदेश Fountain of Oneness, The Light and Sound Show देखने के लिए पधारे निरंकारी सरोवर कॉंपलेक्स Every Friday, Saturday and Sunday, 7 and 7.30 PM News Divine में आप सभी दर्शकों का एक बार फिर से हर्दिक स्वागर दोस्तो इस वर्ष के प्रारंब में हमने एक नया सेक्शन शुरू किया जिसमें हम आपको समाज के कुछ विशिष्ट अतितियों से मिलवाते हैं और उनकी विचार धारा से आपको परिचत करवाते हैं इस बार हमारे साथ हैं कैनिडा से निश्काम सिवा के भाव से अपने समस्त टीम के साथ पधारे कायरोप्राक्टिक डॉक्टर स्टीड साल्फ लेक सिटी यसे से आये करते हैं इन से एक खास मलाकात I am so overcome with the love and compassion that I see in the people here in India and as I walked around today and met many of you and saw many of the pure acts of kindness and compassion I was really touched we had a chance to go down and watch as the food was being prepared and we saw the smiles on the faces of the people who were working very very hard and I was again very touched by that and I can tell you that as we walked around and we saw these incredible acts of service the one thing that was consistent was the joy and the happiness on the faces of the people that we saw it's been said that if we learn to love our neighbor we truly are loving our God and as we serve our neighbor we truly are serving our God and today I had the pleasure of spending a lot of time with an incredible group of doctors and chiropractors and therapists and I watched them work all day long today and they saw hundreds and hundreds of incredible people and it was amazing to see these good people work and again all we saw were smiles and again it really touched us it is such a pleasure for myself and my colleagues Mr. Joe Jensen, Mr. Jack Eldridge to be here and to be among you and I can tell you that we have a great work ahead of us we know that there is much work to do we know that there is a lot of suffering we know that there are a lot of people who need a hand up and I think that it is important for us as human beings and as fellow brothers and sisters to reach out to those whose hands hang low and to lift them up and to give them love and compassion we are especially pleased as an organization at Forever Green to be in alignment with Baba Ji and the incredible organization here and the charities that we are in alignment here with and we understand that these are charities that can help broken people so, D.O.S. how do you feel like this? D.O.S. how do you feel like this? अर्णकारी मिशन के इतिहास और विचारधारों को पहुचाया गया इस वरस बावाजी की किर्पा से आज जनवरी से नर्णकारी अधिहात्नी परदर्ष्टी का अरम बजारों में कर दिया गया था अर्वरी में फिर हमने गुजराध परड़ी में टाटा नगर लहनाओ के अंतर लगाई मार्च में बावाजी ने समाग दे दिये तो हमने इसे हर्दवान में लगाई जबनपुल में लगाई रांची में लगाई और बर्दवान में लगाई इसके बार अपरेल का भीना आरब हो गया। अपरेल में हमने पहली परदर्श्री मारास चलगाओ के अंदर लगाई जहां पर हजारों लोगों ने इसका बलकुन किया। वहां के मनिश्टर साफ ने इसका उतिखाटन किया, वहां के कमिश्टर साफ आए, एसेच पी आए, स्कूल और काजू के बच्चे आए, डाक्टर आए, और वहां पर उन्होंने बड़े ही एक्जी मिशन की साहरना की, वावा जी के कालियों की साहरना की, उसके बाद ये परदर्ष्टी कोलापुर सेंडरल बस टैंड के पास लगाए गई, और कोलापुर के जो चातिफवती शाओ महराज है, वो खुद इसका उधिखाटन करने आए थे, वहां के ब्स पी साफ रैली के अंदर उसकी ओपनिंग करने आए थे, इस समय हम नेपानी करनाटका के अं नेपाइ को यहां के बस्टैंड के सामने वाले मैदान में परदर्ष्टी लगाए गई है, यह परदार्ष्टी यहां पर समाखनी होगी, इसके बाद अभीं पाँ जगा पर ऊर बमभाई ह insements, विले पारले, और बुलाबा, ऑन्द नए बमभें वाशी के अंदर लगे निरंकारी मिशन के परचारवे भाग की ओर से अनेक इस्थानों पर बाल समागम वे इंग्लिश मेडियम समागम आयूजित किये गए जिन इस्थानों पर ये कारिक्रम हुए उनमें परमुख हैं शिरी गंगा नगर, बांदा, गांधी नगर, मुंबई, एहमदाबाद, कानपूर, गुरखपूर और जोनपूर इन समागमों में बाल संगत के बच्चों ने कीत, विचार, नाटिका, कवीता, आधी के माध्यम से जहां निरंकारी मिशन का संदेज दिया, वही बच्चों, युवाओं को सस्थन से जुड़े रहने की भी प्रिणा दी इसके अलावा बाबा गुरबचन सिंग जी के जीवन से प्रिणा लेने के लिए और आने वाली जनरेशन्स को मिशन की हिस्ट्री से रूबरू करवाने के लिए पर चार विभाग द्वारा दिल्ली वेदेश के अनेकों शहरों में एक निबंद परतियोगिता आयो जित की गई जिसमें हजारों बच्चों ने भाग लिया साथ ही अपरेल महीने में दफ्तरों के ससंग का सिल्सला भी दिल्ली के रोहनी कोड सदर बजार बरोडा हाउस आदी इस्थानों पर लगातार चलता रहा तो ये था पिटारा अपरेल के समाचारों का मई 2015 के समाचारों वो सूचनाओं के साथ एक बार फिर हाजर होंगे अगले महिने की दस तारीक को तब तक दीजिए इजाज़त राकेश को न्यूस डिवाइन की पूरी टीम के साथ नमस्कार धन्यरंकार झालत रांकेश घर रहाज़त रांकेश रागले महिने के साथ नमस्कार भाज़त रांके शीजिए